हेलो दोस्तों, delhi police constable का फॉर्म भरने वाले सभी छात्र ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाला हूँ कि बहुत सारे छात्र ऐसे होते हैं जो अभी उन चीज़ों को फॉलो नहीं करते हैं और आखिर में वो ये जॉब नहीं ले पाते हैं। उनका कारण क्या है वो बता देता हूँ। एक तो देखो, फॉर्म भरने से पहले अपना delhi police constable का जो physical criteria है वो अच्छे से देख लेना। हाइट वेट जितना भी आपका सब कुछ है इसमें, हाइट क्या रहते हैं, 14 फुट लॉन्ग जंप, 6 मिनट में 1600 मीटर रनिंग करना बहुत टफ काम होता है। तो आपको क्या करना है, 6 मिनट में 1600 मीटर रनिंग के लिए अभी से ही आपको क्या करना है कि हफ्ते में 4 दिन तो आपको भागना ही है, सुबह या शाम को। बीच में पढ़ाई कर लेना कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अभी से रनिंग करना पड़ेगा। 6 मिनट में रनिंग करना कोई इतना आसान काम नहीं है जितना आप समझते हो। देखना एक बार टाइमिंग लगा के देखना। अभी अगर आपने कभी रनिंग नहीं की है तो आपको 1600 मीटर की जो रनिंग है 8 मिनट टाइम आएगा, 7.5 टाइम आएगा, इससे कम टाइम नहीं आएगा अगर आपने कभी रनिंग की नहीं है तो। और आपने थोड़ा बहुत रनिंग कर रखा है आपने, तब आपका 7 मिनट आ सकता है। लेकिन आपको 6 मिनट रनिंग का टाइम लाने के लिए आपको डेली रनिंग करना होगा। सुबह सुबह 2 किलोमीटर की रनिंग करना होगा डेली। टाइमिंग मत लगाओ, एक बार हफ्ते में एक दिन टाइमिंग लगा लेना, लेकिन आपको आराम से करो या कैसे ही करो, 2 किलोमीटर रनिंग आप सुबह या शाम को, दोनों में से कोई एक टाइम आपको डेली रूटीन में डाल लेना टाइम टेबल में। दूसरा, हफ्ते में एक बार आपको, चलो अभी तो रहने दो लॉन्ग जंप हाई जंप वगैरह एक बार रहने दो, लेकिन जब आपको फिजिकल के 2-3 मंथ रहे, आपको ये लगे कि अब 2-3 मंथ फिजिकल को है, उस समय आपको क्या करना है कि हफ्ते में एक दिन, 7 दिन में एक दिन लॉन्ग जंप के लिए आपको ट्राई करना है। क्यों? क्योंकि 9-10 फुट तो देखो सारे कूद जाते हैं, 12 फुट भी कूद जाते हैं, लेकिन जो 14 फुट लॉन्ग जंप है वो इतना आसान काम नहीं है। मैंने ऐसे भी बहुत सारे छात्र देखे हैं कि फिजिकल जैसे रिटन एग्ज़ाम ख़त्म हुआ, उसके बाद में ख़त्म होने के बाद में वो लग जाते हैं फिजिकल का, बहुत जल्दबाजी करते हैं, सातों दिन लॉन्ग जंप करते हैं, इससे वो अपना जो फेबुला हड्डी है वो तोड़ बैठते हैं, ये जो पैर वाली, क्योंकि इस जंप में बहुत ज़्यादा पैरों पे जोर पड़ता है, कोई घुटने की हड्डी तोड़ बैठते हैं, तो उस समय ये बहुत ज़्यादा टफ काम है। दूसरा जो हाई जंप है, वो long jump high jump physical का अच्छा फिजिकल है इसमें delhi police constable में, तो उसका ध्यान रख लेना। उसके बाद ही आप हाइट वगैरह ये सारा एकदम अच्छे से नोटिफिकेशन देख के आप फॉर्म अप्लाई करना, ठीक है। एक तो ये चीज़ ध्यान रखना है। और दूसरा देखो, इसमें ये पेपर में क्या है कि कट ऑफ इतना पिछली बार भी नहीं गया था, तो हालांकि पढ़ाई तो करना पड़ेगा, पता नहीं इस बार कितने फॉर्म अप्लाई होंगे, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह वो सारा का सारा इसमें सब कुछ चाहिएगा, तो वो आप पहले ही बना लेना, उसके बाद ही आप ये फॉर्म डालना, तो फालतू की भीड़ करना भी देखो सही नहीं है इसमें। तो जितने भी छात्र हैं उस अच्छे से पहले नोटिफिकेशन देखें, हाइट, अगर आपकी हाइट में भी देखो बता देता हूँ, अगर आपकी पूरी पूरी हाइट 170 है, यहाँ 170 मापते हो पूरी पूरी घर पे, तो एक बार आप कहीं जाके किसी दूसरे को बोल देना हाइट मापे, क्योंकि वहाँ यहाँ अगर 170 होती है तो वहाँ पूरी नहीं होती है। ऐसे होते हैं बहुत सारे जनों में उनको निकाल देते हैं हाइट में ही पहले। तो ये सब आप देख लेना। बहुत शानदार delhi police constable की जॉब होती है, अच्छी सैलरी होती है और delhi police constable की लाइफ भी बहुत अच्छी होती है। तो जॉब तो बेस्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बाकी ये सारे अच्छे से देख लेना। डेली हैबिट में अभी से रनिंग ज़रूर डाल देना, और रनिंग करोगे ना तब आपका जो अच्छा सारा का सारा फिजिकल है वैसे ही अच्छा हो जाएगा। और हैबिट अभी से रनिंग करोगे ना तो आपके पैर भी मजबूत होंगे, लॉन्ग जंप में भी आपको कोई मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा, हाई जंप में भी मुश्किल का सामना नहीं पड़ेगा। और लॉन्ग जंप के लिए भी आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि मैं आपको लॉन्ग जंप, हाई जंप सारे के सारे वीडियो आपको बना के इसमें दिखा दूंगा। मैं लॉन्ग जंप की आसान टेक्निक कौन सी है, बेली जंप और भी जो टेक्निक है ये दूसरी कैंची जंप वाले, सारा का सारा मैं आपको करके खुद दिखाऊंगा कि आपको हाई जंप का बता रहा था, ये जो आपको बताया कैंची jump, belly jump, high jump की टेक्निक, लॉन्ग जंप की टेक्निक, वो सारा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वो बाद में बताऊंगा जब फिजिकल पास में आएगा तो, ठीक है। तो और 6 मिनट के रनिंग के लिए आपको क्या क्या चीज़ फॉलो करना है। बहुत सारे जने होते हैं कि वो एकेडमी चले जाते हैं, वहाँ कोई 20,000 रुपये लेता है, कोई 30,000 रुपये लेता है। तो ये सब आप घर पर कर सकते हो। बस आपको क्या करना है कि अभी थोड़ा है ना डेली रूटीन में अपना रनिंग वगैरह डाल लो, तब आपका ये आसानी से हो जाएगा। delhi police constable के लिए आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है। तो फिजिकल मजबूत कर लेना एकदम अच्छे से। बाकी आपका जो भी और भी कोई डाउट हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं उसके अकॉर्डिंग दूसरा वीडियो बनाऊंगा और आपका डाउट सारा क्लियर कर दूंगा। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।